साथियों, english reading की क्लास में आपका स्वागत है। आज की जो कहानी है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कहानी है। इस कहानी को मैं वर्ड टू वर्ड English से हिंदी में ट्रांसलेट करूंगा और इसमें आपको वैसे बहुत सारे important word meaning, important sentence और ऐसे वर्ब मिलेंगे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट तो होगा ही, और साथ ही साथ आप English बोलना और पढ़ना चाहते हैं उसमें भी आपको काफ़ी मदद करेगा। ठीक है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ताकि और भी बच्चे यहाँ से जुड़ के पढ़ सकें। ठीक है, चलिए आज का टॉपिक क्या है, टॉपिक देखते हैं। देखिए आज का टॉपिक है हनी बी। हनी बी का मतलब होता है मधुमक्खी। हनी बी एंड द पिजियन यानी मधुमक्खी और कबूतर। कबूतर का एक और वर्ड होता है, आप कमेंट में बताइएगा क्या होता है। ठीक है, और हनी बी का अगर और भी और भी मतलब वर्ड होता है आप वो भी लिखिएगा। ठीक है, यानी मधुमक्खी और कबूतर पे आधारित ये कहानी है। ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पे ये रहा मधुमक्खी और ये रहा कबूतर। ठीक है, चलिए आगे स्टार्ट करते हैं। It was rainy season. Rainy season का मतलब होता है बरसात का मौसम। ठीक है, इट वाज रेनी सीजन यानी बरसात का मौसम था। इट का यहाँ प्रयोग होता है जैसे कि समय बताने के लिए या फिर मौसम के लिए क्या करते हैं, इट का प्रयोग करते हैं। ठीक है, जैसे बरसात का मौसम था, इसको बोलते हैं, केवल वाज रेनी सीजन नहीं बोलेंगे, इसको लिखेंगे इट वाज रेनी सीजन। ठीक है, यानी बरसात का मौसम था, या फिर it was autumn, it was summer. ठीक है, ऐसे करके कहा जाता है। केवल रेनी सीजन नहीं, उसके पहले क्या करते हैं, इट का प्रयोग किया जाता है मौसम के लिए। ठीक है, यानी बरसात का मौसम था। द फॉरेस्ट वाज थ्रिपिंग यानी जंगल वाज थ्रिपिंग मतलब क्या, भरा भरा था यानी लदालद था, ललहा रहा था, उसके लिए क्या करते हैं, थ्रिपिंग का यूज करते हैं। ठीक है, यानी जंगल क्या ललहा रहा था। विथ लस ग्रीन लीव्स यानी किसके, आ, कि, किस चीज़ से लहरा रहा था, यानी हरे कोमल हरे पत्तियों और फ्रेश फ्लावर, यानी फ्रेश मतलब हो गया ताज़ी, फ्लावर मतलब हो गया फूल, यानी ताज़ी फ्लावर और हरे हरे भरे पत्तियों से क्या जंगल लहलहा रहा था। ठीक है, ऑल बर्ड्स यानी सभी पक्षियाँ, एंड एनिमल और जानवर, सभी पक्षियों और जानवर वेयर बिजी यानी व्यस्त थे। ठीक है, यहाँ पे क्या है, व्यस्त थे कलेक्टिंग फूड यानी भोजन इकट्ठा करने के लिए। ठीक है, यानी भोजन इकट्ठा करने में वे सभी क्या थे, सभी पक्षियाँ और जानवर व्यस्त थे। ठीक है, during basks in the showering rain. Showering rain मतलब रेन मीन्स होता है झिमझिमाती हुई वर्षा। ठीक है, जैसे कि बरसात के दिन में क्या होता है, कभी झिमिर झिमिर पानी पड़ता है, उसी को बोलते हैं झिमझिमाई हुई बरसे। बरसात के दौरान में क्या था, वे सभी व्यस्त थे। कौन कौन, पक्षियाँ और जानवर। ठीक है, आगे देखते हैं।
A pigeon was making some repair work in her nest, यानी एक कबूतर वाज मेकिंग मतलब क्या, was making some repair work, यानी एक कबूतर यहाँ से देखिएगा, यहाँ से लेके आपका यहाँ तक, ठीक है, ये क्या एक सेंटेंस है, ठीक है, इसका मतलब होता है कुछ रिपेयर का काम, मेकिंग है मतलब कर रहा था, ठीक है, कुछ रिपेयर का काम यानी कुछ मरम्मत का काम कर रहा था, ठीक है, यानी एक कबूतर कुछ मरम्मत का काम कर रहा था। वर्क मतलब होता है काम करना, रिपेयर मतलब होता है मरम्मत, यानी सम का हो गया कुछ, ठीक है, लेकिन यहाँ पे मेकिंग लग गया और ये पूरा एक साथ आ गया, इसलिए क्या हो जाएगा, कुछ मरम्मत का काम कर रहा, ठीक है, यहाँ पे वाज है इसलिए क्या हो जाएगा, था, यानी एक कबूतर कुछ मरम्मत का काम कर रहा था। इन हर नेस्ट, इन मतलब होता है मैं, हर नेस्ट यानी अपने घोंसले में, ठीक है, अपने घोंसले में कुछ मरम्मत का काम कर रहा था। यहाँ तक कोई दिक्कत है, ठीक है। सी वाज बिजी, वह व्यस्त थी, कलेक्टिंग अवेलेबल ड्राई स्टिक्स, वह व्यस्त थी इकट्ठा करने में, ठीक है, कलेक्टिंग मतलब होता है इकट्ठा करने में, अवेलेबल मतलब उपलब्ध, सूखे, आ, स्टिक मतलब छड़ी जैसे होता है ना, यानी, यानी जो सूखी लकड़ी होती है उसको बोलते हैं स्टिक्स, ठीक है, यानी वह व्यस्त थी, यानी जो उपलब्ध था वह सूखी लकड़ियों को इकट्ठा करने में, ठीक है। ही वाज फ्लाइंग, वह उड़ रहा था। सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद क्या वाज वेयर का प्रयोग हुआ है, उसके बाद फ्लाई यानी ये उड़ना है, भर में क्या आई एन जी का प्रयोग हुआ है, ठीक है, ये कौन सा टेंस हो जाएगा, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस हो जाएगा, ठीक है। यह उड़ रहा था, हेयर एंड देयर, इधर उधर या फिर यहाँ वहाँ, ठीक है, वह इधर उधर उड़ रहा था। सडनली मतलब होता है अचानक, सडनली अचानक, ही साव उसने देखा, ये सी का क्या है सेकेंड फॉर्म है, ठीक है, साव, साव मतलब होता है देखा, सी मतलब होता है देखना, सी का क्या है सेकेंड फॉर्म है साव, साव मतलब हो गया देखा। इसका, इसका थर्ड फॉर्म क्या होता है seen, S double E N seen, ठीक है। ही साव उसने देखा, ए हनी बी यानी एक मधुमक्खी, बिगिंग ड्राफ्ट यानी बह रहा था, इन द रिवर यानी नदी में, ठीक है, धारा के साथ नीचे, ठीक है, वह नदी में क्या, वह नदी के नीचे में वह बह रहा था, यानी नदी में वह बह रहा था। द हनी बी यानी मधुमक्खी वाज ट्राइंग यानी कोशिश कर रहा था, हार्ड यानी बहुत प्रयास कर रहा था या फिर बहुत कोशिश कर रहा था, टू कीप इट्स विंग, ठीक है, रखने के लिए, कीप मतलब होता है रखना, इट्स विंग यानी अपने पंखों को सूखा, ड्राई मतलब होता है सूखा, वह अपने पंखों को सूखा रखने का बहुत प्रयास कर रहा था। द पिजियन यानी कबूतर, was very so much sorry, यानी देखिए यहाँ पे वेरी सो मच सॉरी का मतलब होता है बहुत दुख होना, ठीक है, यानी किसी के लिए हम लोग क्या करते हैं, बहुत दुख आभार व्यक्त करते हैं ना, यानी बहुत दुख किसी को देख के होता है तो उसका क्या होता है, वेरी सो मच सॉरी। आप किसी के लिए भी आप इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। आप कोई दोस्त है, किसी का तबीयत खराब हो गया, उसके हालातों को देख के हम लोग बोल सकते हैं वेरी सो मच सॉरी यार, मतलब मुझे देख के आपको बहुत दुख हुआ कि तुम्हारा स्थिति ऐसा है, ठीक है। यहाँ देखिए, अब आगे देखें, the pigeon was very so much sorry for the bee, यानी जो मधुमक्खी था उसके लिए क्या, उससे बहुत ही ज़्यादा दुख हुआ कबूतर को। नेक्स्ट देखें तो क्या, in an effort to save, प्रयासों में, ठीक है। इन एन एफर्ट का मतलब होता है प्रयासों में, प्रयास में, टू सेव यानी बचाने के प्रयास में, किसको बचाने के, द हनी बीन, ठीक है, यानी मधुमक्खी के बचाने के प्रयास में। अब क्या किया, द पिजन पुल्क, यानी पिजन यानी कबूतर ने क्या, पी एल यू सी के, प्लुक मतलब होता है तोड़ना, यहाँ पे क्या वी टू का यूज किया गया, ठीक है, यानी ई डी लग गया, यानी क्या है ये पुल का ये सेकेंड फॉर्म में पुल्क्ड मतलब क्या तोड़ा, ए ड्राई लीफ यानी एक सूखी पत्ती को, और थ्रो इट और इसे क्या किया फेंक दिया। इट का मतलब होता है इसे, थ्रो मतलब होता है फेंकना, यहाँ पे थ्रो का क्या सेकेंड फॉर्म है थ्रो, थ्रो मतलब क्या फेंक दिया, एट द बी यानी मधुमक्खी के सामने या फिर मधुमक्खी के पास क्या क्या फेंक दिया, ठीक है। आगे देखें तो द हनी बी यानी मधुमक्खी वाज स्ट्रॉन्ग एनफ, यानी क्या था मधुमक्खी जो था वह क्या था, मतलब काफ़ी ताकतवर थी, यानी पर्याप्त वह ताकतवर थी या फिर इतनी ताकतवर थी, ठीक है। स्ट्रॉन्ग एनफ का मतलब होता है काफ़ी ताकतवर होना, पर्याप्त ताकतवर होना, या फिर इतना ताकतवर होना कि जितना में वो क्या वो अपना सेव कर सकती है या बचा सकती है, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसका क्या सेंटेंस निकलता है, द हनी बी यानी मधुमक्खी वाज स्ट्रॉन्ग एनफ यानी इतना ताकतवर थी, टू लेफ्ट, लेफ्ट मतलब क्या था उठाने के लिए, इट सेल्फ यानी अपने आप को उठाने के लिए, और वह इतना ताकतवर थी कि वो अपने आप को क्या उठा लिया, और ले ऑन द ड्राई लीफ और लेट गया, ऑन मतलब क्या था पर, ड्राई लीफ मतलब सूखी पत्ती, और सूखी पत्ती पे वह क्या हुआ लेट गया, फॉर सम टाइम यानी कुछ देर के लिए, ठीक है, कुछ देर के लिए वहाँ पे क्या हुआ लेटा रहा। वंस एक बार, ही वाज टोटली ड्राई, टोटली मतलब होता है पूरी तरह से, ड्राई मतलब क्या सूखना, ठीक है। एक बार जब हुआ क्या पूरी तरह से सूख गया, ठीक है, जब वह एक बार पूरी तरह से सूख गया, द हनी बी यानी मधुमक्खी फ्लाई मतलब क्या था उड़ गया, F L Y fly means होता है उड़ना, यहाँ पे फ्लाई का क्या सेकेंड फॉर्म है, तो क्या हुआ उड़ गया। हैप्पीली यानी खुशी खुशी, सेइंग कहते हुए, वह खुशी खुशी से उड़ गया, क्या कहते हुए, डियर फ्रेंड मतलब प्रिय मित्र, I shall not forget, I shall यहाँ पे क्या आ जाएगा गागी का सेंस होगा, ठीक है, मैं नहीं भूलूंगा, ठीक है, नॉट का होता है नहीं, आई सेल नॉट फॉरगेट मैं नहीं भूलूंगा, दिस टाइमली हेल्प, यानी इस समय जो तूने हेल्प किया वह आपको मैं नहीं भूलूँगा, ठीक है। डे पास्ट यानी दिन बीते, ऑटम कम यानी शरद का मौसम आए, दिन बीते शरद का मौसम आए, ठीक है। हंटर यानी शिकारी ने P O A C H E D, P O A C H, poach मतलब होता है कब्जा करना, ठीक है। पोच मतलब क्या, कब्जा कर लिया, ठीक है, अवैध कब्जा कर लिया, ठीक है। शिकारी ने क्या, जो हंटर्स जो थे वे क्या किए, अवैध कब्जा कर लिए फॉरेस्ट पे, ठीक है। इन सर्च ऑफ एनिमल यानी शिकारियों के तलाश के लिए क्या किया था, शिकारी की तलाश के लिए जंगल पे शिकारियों ने, सॉरी जानवरों की तलाश के लिए शिकारी ने क्या किया था, जंगल पे अवैध कब्जा कर लिया था, ठीक है, टू हंट शिकार के लिए। एक बार फिर से समझा देते हैं, शिकारियों ने क्या अवैध कब्जा किया जंगल पर, किस लिए कब्जा किया, शिकार करने के लिए। किसका शिकार करने के लिए, एनिमल ऑफ सर्च यानी जानवरों की तलाश करने के लिए, क्या जानवर की तलाश करके उसका शिकार करने के लिए कब्जा किया था, ठीक है। दे किल, उन्होंने मार डाला, एनी एनिमल यानी सभी, मतलब ऐसे सभी जानवर को, दे सेट ऑन आई, ठीक है, वह या फिर वे, वे क्या किए, मारे एनी एनिमल यानी किसी भी जानवर को, ठीक है। दे सेट ऑन आई जिसकी न, आ, उनकी नज़र जिसके ऊपर पड़ी, ठीक है। सेट ऑन आई मतलब क्या था, नज़र पड़ना, यानी उसका नज़र या फिर उनका नज़र जिसके ऊपर पड़ा, वे क्या किया, सभी जानवर को वे या फिर वे सभी जानवर को मार दिया, ठीक है। अब आगे देखते हैं क्या दिया हुआ है। ए हंटर यानी एक शिकारी, मैनेज टू सी यानी देखने में क्या, वह देखा या फिर वह देखने में आ, कह सकते हैं कि समायोजित रहा, देखने में कायम कायम रहा, ठीक है, या फिर कामयाब रहा, ठीक है। एक शिकारी देखने में कामयाब रहा, मैनेज टू सी मतलब होता है देखने में कामयाब रहना, ठीक है। एक शिकारी देखने में कामयाब रहा, द पिजन यानी कबूतर को, P R C H E D perch मतलब होता है ऊपर या फिर बैठा हुआ, ठीक है। हाई पर्च मतलब हो गया ऊपर बैठा हुआ, यहाँ पे क्या हुआ, ऊपर बैठा हुआ, ठीक है। परसेज मतलब हो गया ऊपर बैठा हुआ, ठीक है। एक शिकारी कबूतर को देखने में कामयाब रहा, ठीक है, जो बैठा हुआ था, जो क्या बैठा हुआ था ऊपर, ऑन द ट्री यानी पेड़ के ऊपर क्या बैठा हुआ था, उसको देखने में कामयाब रहा। ही थॉट उसने सोचा, व्हाट ए लकी पर्सन, ठीक है, कितना भाग्यशाली हूँ, I am मतलब मैं हूँ, कितना भाग्यशाली मैं हूँ, इसको आप लिख लीजिएगा, ठीक है। व्हाट ए लकी पर्सन मतलब क्या, कितना भाग्यशाली। माय वाइफ मेरी पत्नी, सेल प्रोवाइड मतलब देगी, प्रोवाइड मतलब क्या होता है, देना होता है, ठीक है। मेरी पत्नी देगी यानी कोई चीज़ आप किसी को दे रहे हैं तो मतलब क्या कर रहे हैं, प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। मेरी पत्नी देगी मुझे, मी है यहाँ पे, मी का मतलब क्या हो गया, मुझे, ठीक है। मेरी पत्नी मुझे देगी विथ टेस्टी पिजन मीट यानी स्वादिष्ट कबूतर का मांस, ठीक है। ओह इवन थिंकिंग, ठीक है, इतना सोचने या फिर इवन थिंकिंग मतलब सोच कर भी, इवन थिंकिंग का मतलब होता है सोच कर भी, इसको याद रखिएगा, ठीक है, लिख लीजिएगा कहीं, सोच कर भी अबाउट इट यानी इसके बारे में, ठीक है, इसके बारे में सोच कर भी, मेक मी स्लैबिटी मुंह में लार आ जाती है, ठीक है। ही स्टॉक्स वह चूस लिया सम स्लाइवा यानी कुछ स्लाइवा यानी लार के बूंद को फ्रॉम हिज माउथ जो उसके मुंह से गिरने वाला था ना, ठीक है। यहाँ देखिए ही स्टॉक वह चूस लिया सम स्लाइवा ड्रॉपिंग यानी कुछ स्लाइवा के बूंदे जो क्या गिर, गिरने वाला था उसके माउथ से, उसको भी वह क्या किया चूस लिया। ही टुक वह लिया हिज गन अपना बंदूक, ठीक है। टेक मीन्स होता लेना, टेक का यहाँ पे क्या सेकेंड फॉर्म है, टेक का यहाँ पे सेकेंड फॉर्म है टुक, टुक मतलब क्या था लिया, अपना गन लिया और स्टार्ट टू टेक एम और निशाना लगाना शुरू किया एट द पिजन यानी कबूतर के ऊपर, ठीक है, और कबूतर के ऊपर निशाना लगाना शुरू किया। इन द मीन टाइम यानी इसी बीच समय या फिर इसी बीच में या फिर इसी समय में, ठीक है, इसका याद रखिएगा इन द मीन टाइम, ये सभी आप लिख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आप कभी भी कुछ लिखिएगा इंग्लिश में तो उसमें काम आएगा, बोलने में काम आएगा, ठीक है। इन द मीन टाइम यानी इसी बीच में, द हनी बी यानी मधुमक्खी वाज फ्लाइंग मतलब क्या उड़ रहा था, इसी बीच क्या कर रहा था मधुमक्खी उड़ रहा था। इन दैट एरिया यानी इस क्षेत्र में, इस क्षेत्र में मधुमक्खी भी क्या इसी बीच उड़ रहा था। In search of some fine flower, in मतलब होता है मैं सर्च मतलब क्या तलाश में, ऑफ सम फाइन फ्लावर यानी कुछ अच्छे फूलों की तलाश में वह क्या उड़ रहा था। टू कलेक्ट हनी यानी शहद इकट्ठा करने के लिए, ठीक है। ही सॉ उसने देखा, द हंटर यानी शिकारी, टेकिंग हिज गन यानी वह अपना जो शिकारी जो था वह अपना गन लिया हुआ था, ठीक है। ही ही लुक्ड अप वह ऊपर देखा, एंड सॉ और देखा कि पिजन सिटिंग द देयर, और पिजन मतलब कबूतर क्या सिटिंग बैठा हुआ है, देयर मतलब वहाँ, ठीक है। वह क्या करता है, वह जो हनु, हनी बी था यानी मधुमक्खी जो था वह ऊपर की ओर देखता है और देखता है क्या देखता है कि पिजन क्या है ऊपर वहाँ बैठा हुआ है। ही थॉट उसने सोचा, होली गॉड हे भगवान, द हंटर यानी शिकारी, इज गोइंग टू स्टॉक यानी going to stalk the pigeon. Shoot मतलब क्या आता है मारना, ठीक है, यहाँ पे सूट है तो मारना हो जाएगा, ठीक है। हे भगवान शिकारी क्या मारने वाला है, गोइंग टू सूट मतलब क्या मारने ही वाला है, ठीक है, मारने वाला है या फिर मार देगा।
कबूतर को। दैट सेव माई लाइफ, जो क्या किया था, मेरे जीवन को बचाया था। दैट का मतलब यहाँ पे जो होगा, ठीक है, जो मेरे जीवन को बचाया था। विथ हिज माइंड, ठीक है, विथ इन हर माइंड, अपने दिमाग में रख कर, ठीक है, दिस मतलब यह अपने दिमाग में रख कर, याद कीजिएगा, ठीक है, विथ इन हर माइंड, ये क्या एक सेंटेंस का स्ट्रक्चर है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। विथ इन हर माइंड यानी अपने दिमाग में रखकर, ठीक है। दिस मतलब क्या, जो बचाया था वह चीज़ अपने दिमाग में रखकर। ही फ्लाई, वह उड़ा, स्ट्रेंथ मतलब सीधे, एट द हंटर यानी शिकारी के पास, एंड स्टूंग हिम और उसे क्या डंक मारा। S T U N G stung मतलब होता है डंक मारना, हिम है यहाँ पे इसलिए क्या उसे डंक मारा, ठीक है। आगे देखें तो the hunter struck in pain यानी शिकारी ने क्या स्ट्रोक मतलब चिल्लाया जोर से, दर्द में आके वो क्या चिल्लाया, और हिज एम मिस्ड और उसका निशाना क्या हुआ, मिस हो गया, ठीक है। द बुलेट पास अवे मतलब और बुलेट क्या हुआ, गुजर गया, विदाउट एनी हार्म यानी बिना कोई नुकसान के। द पिजन हेयर यानी कबूतर ने सुना, द हंटर्स साउंड यानी शिकारी के आवाज़ को, एज वेल एल मतलब साथ ही साथ या फिर साथ साथ, दैट ऑफ गन, ठीक है, और गन की आवाज़ को भी। व्हेन जब, ही लुक्ड डाउन वह नीचे देखा, ही सॉ तो उसने देखा, द हनी बी यानी मधुमक्खी, वेपिंग एट हर वहाँ पे क्या लहरा रही थी या फिर वह वहाँ पे भनभना रही थी, ठीक है। थैंक यू धन्यवाद किया ओल्ड फ्रेंड, ठीक है, क्या करता है, थैंक यू ओल्ड फ्रेंड यानी धन्यवाद पुराने दोस्त। वेप्स द पिजन यानी पिजन ने क्या हाथ लहराया, और फ्लाई अवे टू सेफ और उड़ गया अपने को सुरक्षित लेके, ठीक है, और साथ ही साथ क्या हुआ, अपने से सुरक्षित बच के वह उड़ गया, ठीक है। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत है, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे इसका मॉरल यानी नैतिकता क्या होता है, ठीक है। टाइमली हेल्प रिप्लेस गुडनेस, ठीक है, टाइमली हेल्प रिप्लेस गुडनेस का मतलब होता है समय पर सहायता अच्छाई का प्रतिफल होती है या फिर देती है, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पे फिगर में भी देख सकते हैं, ठीक है। चलिए इस वीडियो में यहीं तक, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, बहुत ही डिटेल्स मैंने इसको बताया, ठीक है। यहाँ तक के लिए जय हिंद।